Hi friends, welcome to my YouTube channel Vinay computer academy. My name is Vinay Kumar. Friends, इसके पहले के वीडियो में हम लोग MS word में अलग अलग पेज पर अलग अलग हीडर फुटर पेज नंबर को कैसे देते हैं उसको सीखे थे। आज के वीडियो में हम लोग उसके आगे का सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक पर। तो MS word हम स्टार्ट करते हैं। MS word स्टार्ट करने के लिए स्टार्ट मेनू में जाइए, यहाँ पे आप क्लिक करिए। इसके बाद यहाँ से माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस word को ओपन कर लीजिए। तो हम लोग चलते हैं स्टार्ट मेनू में। यहाँ पे स्टार्ट इंसर्ट टैब को आप प्रेस करिए, यहाँ पे आप क्लिक करिए तो ओपन हो जाएगा। तो हम लोग सीखे थे हीडर, फुटर और पेज नंबर। आज हम लोग सीखेंगे text box, quick parts, word art और ड्रॉप कैप। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया है text box. यहाँ पे जो एरो बना है इसके ऊपर आप क्लिक करिए और यहाँ पे देख रहे हैं कि कुछ फॉर्मेट जो है हमारा बना हुआ है। तो इसमें से जो भी आपको अच्छा लगे, जो फॉर्मेट आपको अच्छा लगे वो आप यूज कर सकते हैं। और इसमें आप जो है अपना भी फॉर्मेट जो है इसमें भी आप एडिट करके रख सकते हैं। तो अभी हम वो भी बताएंगे आप लोगों को। तो सबसे पहले हम इसमें से कोई एक फॉर्मेट को सेलेक्ट कर ले रहे हैं। ऐसे इसके ऊपर आप ऐसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये आ जाएगा। तो यह सेलेक्ट है तो सेलेक्ट ही रहने दीजिए, या फिर ऐसे आप क्या करिए सेलेक्ट कर लीजिए। डिलीट करना है तो डिलीट कर दीजिए, या फिर नॉर्मली कीबोर्ड से ऐसे हम क्या करेंगे, इस तरह से आप टाइप करिए और क्या होगा कि ये ऐसे लिखेगा ऑटोमेटिक, ये आपका जो है बॉक्स जो है ऐसे बढ़ता चला जाएगा। और अपने अकॉर्डिंग इसको जो है छोटा बड़ा कर सकते हैं हम, जिधर हमको कम ज़्यादा करना हम कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा अगर आप ऊपर रखना चाहें तो ऊपर भी रख सकते हैं, यानी कि मूव भी करा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो इस तरह से text box का यूज हम कर सकते हैं। तो चलिए इसको हम करते हैं डिलीट। इसके पहले अगर हमको बनाना होता था तो इंसर्ट में शेप में जा कर के यहाँ पे दिया है text box, इसको हम लेते हैं और इस तरह से हम बनाते थे।
अब इसमें अगर हमको कुछ लिखना है तो हम यहाँ से लिखते थे text box में, और यहाँ पे क्या है, जो इंसर्ट टैब में text box है यहाँ पे हमको बना बनाया हुआ मिलेगा। बस हमको क्या करना है, यहाँ पे बाहर क्लिक करिए, यहाँ text box में यहाँ पे बना बनाया है, बस हमको क्या करना है, यूज करना है। या फिर हम ये भी अगर चाहें तो जैसे इस जैसे text box को हम इसमें जो है ऐड कर सकते हैं। तो कैसे ऐड करेंगे, तो quick parts में जा कर के ऐड कर सकते हैं, या फिर आप text box यहाँ से भी आप इसको ऐड कर सकते हैं। तो देखिए कैसे हम करते हैं। इस बॉक्स को हम डिलीट कर रहे हैं। अब इसके बाद हम आपको बता रहे हैं quick parts, इसमें आपको बता देंगे, text box भी बता देंगे। तो quick parts में जाइए, यहाँ पे इसका यूज हम करते हैं कि जैसे मान लेते हैं कि कोई ऐसा चीज़ जो आपको बार-बार टाइप करना पड़ रहा है या फिर बार-बार आपको यूज करना पड़ रहा है, तो हम चाहते हैं कि बार-बार टाइप ना करना पड़े या फिर कहीं और से कॉपी पेस्ट ना करना पड़े। जैसे मान लेते हैं कि आपको जैसे कोई लेटर है, वो लेटर आपको वही फॉर्मेट बार-बार बनाना पड़ रहा है, तो हम चाहते हैं कि, या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं कि लेटर बना करके उसको सेव कर दिए, अब वहाँ से हम क्या करेंगे, कॉपी करेंगे और जहाँ पे बनाना रहेगा पेस्ट कर देंगे। एक तो मेथड है, हम इस तरह से कर सकते हैं। या फिर अगर कोई उसको जो लेटर आप बना करके सेव किए, अगर कोई उसको डिलीट कर दिया, तब फिर आप कहाँ से कॉपी कर पाएंगे, तब आप कॉपी नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि उसको quick parts में हम ऐड कर लेते हैं। तो ऐड कैसे करेंगे, तो सबसे पहले एक लेटर, ऐसे लेटर का फॉर्मेट हम बना ले रहे हैं। इस तरह से एक फॉर्मेट हम ऐसे ही बना ले रहे हैं। इसको हम जो है टाइम्स न्यू रोमन कर दे रहे हैं, साइज़ 12 कर दे रहे हैं, और यहाँ से अगर हमको बोल्ड करना है बोल्ड कर दिए, सब्जेक्ट को बोल्ड करना है यहाँ पे इसको बोल्ड कर दिए। यहाँ से अगर हमको कलर में यूज करना तो हम कलर भी कर लेते हैं इस तरह से, इसको अदर कलर कर ले रहे हैं। तो अभी ये हम फॉर्मेट बना ले रहे हैं।
चलिए, तो इस तरह बनाने के बाद अब हम क्या करेंगे, सभी को ऐसे हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करिए, उसके बाद आप इंसर्ट में जाइए, quick parts में जाइए और यहाँ पे दिया है save selection to to quick parts. आप इसको यहाँ पे इसके ऊपर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया है नेम, तो जिस नाम से ये शो करे आप उस नाम को यहाँ पे लिख दीजिए। जैसे कि हम लिख दे रहे हैं कि लेटर या फिर माई लेटर, हम लिख दे रहे हैं माई लेटर। और एक गैलरी कहाँ पे आपको सेव करना है तो quick parts में, तो यहाँ से आप यानी कि यहाँ पे जितना सब दिख रहा है आप इसमें सब में सेव कर सकते हैं। जैसे अगर आप कोई टेबल बनाए हैं तो टेबल में आप जा कर के सेव कर सकते हैं, कोई हीडर फूटर बनाए हैं तो उसमें कर सकते हैं। तो वन बाई वन अभी हम आपको दिखा रहे हैं करके, अभी तो हम quick parts में ही रहने देंगे। इसके बाद आप क्या कर दीजिए, ओके कर दीजिए। यहाँ पे आपको नेम देना है, किस नेम से शो करे, और यहाँ पे गैलरी में quick parts, उसके बाद आपको ओके कर देना है। अब हम जब यहाँ पे क्लिक करेंगे quick parts में तो देखेंगे कि यहाँ पे यह फॉर्मेट हमारा आ गया है। अब अगर हम इसको डिलीट भी कर दें तो कोई हमको प्रॉब्लम नहीं होगा। डिलीट करने के बाद quick parts में जाइए और इसके ऊपर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यह हमारे पेज पर आ जाएगा, इस तरह से देखिए। या फिर अगर हम कोई यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट वन है, एक न्यू विंडो ले रहे हैं इस तरह से, डॉक्यूमेंट टू है। अब अगर हम यहाँ पे इंसर्ट में जा कर के quick parts में जाएंगे तो भी यह हमारा रहेगा, यानी कि इसमें आपको सेव करने की ज़रूरत नहीं है। नहीं तो पहले क्या होता था कि अगर जिस जो लेटर आप सेव किए हैं जहाँ से आप कॉपी करते, अगर उसको आप कोई डिलीट कर दिया तो आप कॉपी नहीं कर पाते, तो आपको फिर से टाइप करना पड़ेगा। और यहाँ पे क्या है कि वो सब वैसा कोई बात नहीं है, बस आप यहाँ पे ऐड कर लीजिए और जितनी बार आप यूज करना चाहें आप कर सकते हैं। तो इस तरह से quick parts का आप यूज कर सकते हैं। जैसे इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तुरंत ये हमारा आ जाएगा जितना उसमें ऐड रहेगा। तो चलिए ये सेकंड वाले को हम कर रहे हैं क्लोज, फर्स्ट वाला है हम इस पे अपना काम कर रहे थे। और इसमें क्या है, जैसे कि यहाँ पे दिया है ऑटो टेक्स्ट, ऑटो टेक्स्ट हम इसका भी यूज कर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कोई ऐसा टेक्स्ट है जो आपको बार-बार टाइप करना पड़ रहा है या लिखना पड़ रहा है, तो हम चाहते हैं कि उसको भी हम ऐड कर लें। जैसे मान लेते हैं ये जैसे हमको बार बार लिखना पड़ रहा है तो हम चाहते हैं कि इसको भी हम ऐड कर लें। तो अभी हम आपको दिखा दे रहे हैं, quick parts में जाइए, ऑटो टेक्स्ट में जाइए, बस आपका इतना है एच एंड एच पी। और अब हम इसको क्या कर रहे हैं, सेलेक्ट कर रहे हैं। इसके बाद quick parts में जाइए, ऑटो टेक्स्ट में जाइए और यहाँ पे दिया है save selection to auto text gallery. हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, या फिर हम यहाँ से भी इसको सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पे जाइए, इसके नीचे आप क्लिक करिए, यहाँ पे दिया है विनय कंप्यूटर, हम इसी के नाम से ऑटो टेक्स्ट में सेव कर दे रहे हैं। यहाँ पे ओके कर दीजिए। अब हम जब देखेंगे, quick parts में जाएंगे, ऑटो टेक्स्ट में जाएंगे, स्क्रॉल बार को इस तरह नीचे करिए तो देखिए यहाँ पे यह आ गया है। ऐसे क्लिक करेंगे तो हमारा आ जाएगा। हम इसको डिलीट भी अगर कर दें, अब यहाँ पे जाएंगे तो जब हम देखेंगे तो यह हमारा यहाँ पे विनय कंप्यूटर अकेडमी के नाम से यह बना रहेगा। जब हमको ज़रूरत होगा तो quick parts में जा करके ऑटो टेक्स्ट में हम उसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो हमारे पेज पर वह आ जाएगा। अब इसी तरह मान लेते हैं कि हमको हीडर फूटर जो है सेम बार बार यूज करना पड़ रहा है या लिखना पड़ रहा है, तो हम चाहते हैं कि हीडर फूटर को भी हम क्या कर दें, उस तरह से ऐड कर दें। जैसे यहाँ पे हम क्लिक कर रहे हैं तो ये फॉर्मेट सब दिख रहा है, तो इसी तरह हम चाहते हैं कि एक अपना फॉर्मेट बना करके हम इसमें रख दें, जिससे कि हम उसके ऊपर क्लिक करें और वह अप्लाई हो जाए। तो चलिए देखते हैं कैसे करते हैं। जैसे मान लेते हैं यही विनय कंप्यूटर अकेडमी जो है हमको अपने हीडर में देना है, तो इसको ऐसे सेलेक्ट करिए और quick parts में जाइए। यहाँ पे दिया save selection to, to quick part, आप इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से भी कर सकते हैं, या फिर हीडर में जाइए। अगर हीडर में देना है तो यहाँ पे जा कर के यहाँ से सेव सिलेक्शन टू हीडर यहाँ से कर सकते हैं। फूटर में करना है तो सेव सिलेक्शन टू फूटर यहाँ से कर सकते हैं। पेज नंबर में देना है तो आप जो है, अच्छा पेज नंबर के लिए अलग से हम आपको बताते हैं। तो यहाँ से हम हीडर भी दे सकते हैं, फूटर में भी दे सकते हैं। तो चलिए, चाहे आप यहाँ से करिए, अगर हम हीडर में जा कर के इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो क्या होगा, यही वाला ये डायलॉग बॉक्स हमारा ओपन हो जाएगा, create new building and block. जो ये डायलॉग बॉक्स यहाँ से ओपन हो रहा है, सेम डायलॉग बॉक्स हम यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं, save selection to quick parts. तो देखिए सेम हमारा वही आ रहा है। तो चलिए यहाँ पे नेम, यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं माई हेडर।
और ये जो quick parts यहाँ पे gallery में है, आप यहाँ पे जा कर के हीडर में देना तो हीडर सेलेक्ट करिए, फूटर में देना है तो आप फूटर सेलेक्ट करिए। आप यहाँ से भी इसको सेलेक्ट कर लीजिए, कर सकते हैं। यहाँ से इसको सेलेक्ट करिए, उसके बाद आप ओके कर दीजिए। अब जैसे आपको हीडर में जा कर के हीडर देना है, अप्लाई करना है, तो आप क्लिक करिए यहाँ पे। इसके बाद इसको स्क्रॉल करिए नीचे, स्क्रॉल करते हुए नीचे आइए। इसके बाद यहाँ पे देखिए विनय कंप्यूटर अकेडमी के नाम से माई हेडर के नाम से यहाँ पे आ गया। अब जैसे ही हम इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यह हमारे यह हीडर में क्या हो जाएगा, अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से क्लोज कर दीजिए हीडर फुटर। अब इसके बाद अगर हम कंट्रोल प्लस इंटर कर रहे हैं, जैसे हमारा सेकंड पेज होगा तो यहाँ पे सेकंड पेज पे ऑटोमेटिक ये आता रहेगा। इसको हम पेज को कम कर दे रहे हैं तो देखिए इस तरह से हम अपना मैटर लिखते जाएंगे और जैसे ही कंट्रोल प्लस इंटर न्यू हमारा आएगा तो देखिए न्यू पेज पे हमारा हीडर फुटर आ गया। तो इस तरह से हम यूज कर सकते हैं हीडर फुटर का भी। और इसी तरह हम यूज कर सकते हैं कवर पेज का कर सकते हैं, टेबल का कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे कवर पेज में जब हम बताए थे कवर पेज, इसमें से कोई एक कवर पेज हम सेलेक्ट किए थे और उसमें जो है फिल करना था हम फिल कर लिए थे। सेम इसी तरह एक अपने से आप कवर पेज बना लीजिए। कवर पेज बनाने के बाद सभी को सेलेक्ट करके आप यहाँ पे जा कर के सेव सिलेक्शन पर क्लिक करिए और यहाँ से जो है जो आपको सेव करना है वहाँ से आप टेबल को सॉरी कवर पेज को आप सेलेक्ट करके उसके अंदर आप सेव कर दीजिए। कवर पेज में सेव हो जाएगा। या फिर सभी को सेलेक्ट करके, जैसे मान लेते हैं इसी को ऐसे हम सेलेक्ट किए और कवर पेज में गए, यहाँ पे दिया है save selection to cover page, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो क्या करेंगे, क्या कर सकते हैं, इस कवर पेज में इसके अंदर हम सेव कर सकते हैं। यानी कि ये जो फॉर्मेट दिख रहा है तो हमारा भी एक फॉर्मेट इसके अंदर आ जाएगा। जिस नेम से सेव करेंगे, जैसे यहाँ पे एनुअल है तो एनुअल के नेम से इस तरह का फॉर्मेट दिख रहा है, अल्फ़ाबेट के नाम से ऐसा दिख रहा। उसी तरह हम भी अपना कोई नेम दे देंगे और जिस तरह का फॉर्मेट बनाए रहेंगे वैसे यहाँ पे हमारा शो करेगा। तो हम कवर पेज में भी कर सकते हैं। इसी तरह टेबल करना है तो टेबल में भी कर सकते हैं। टेबल कैसे करेंगे उसको भी हम करके आपको दिखा दे रहे हैं। कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट एंड डिलीट। मान लेते हैं कोई ऐसा टेबल है जो हमको, इसको भी हटा दे रहे हैं, कोई ऐसा टेबल है जो बार-बार बनाना पड़ रहा है या फिर यूज करना पड़ रहा है, तो एक बार हम क्या करेंगे उस टेबल को हम बना लेंगे।
जैसे यहाँ पे हम नॉर्मल लिख दे रहे हैं, इसको डिलीट करके हम फिर से बनाते हैं। इंसर्ट में, टेबल में, चलिए। इस तरह से कोई एक फॉर्मेट हम बना ले रहे हैं। इसको हम अच्छे से फॉर्मेटिंग भी कर कर ले रहे हैं। इस तरह से आप इसको क्या करिए, फॉर्मेट कर लीजिए। और इसमें भी अगर आपको नंबर देना तो आप नंबर भी दे सकते हैं। सबसे पहले इसको हम सेलेक्ट करते हैं, कलर को हम यहाँ से ब्लू कर दे रहे हैं, बोल्ड कर दे रहे हैं, साइज को बड़ा कर दे रहे हैं। अब यहाँ से वन टू, जो लोग टेबल नहीं, जिनको बनाने आ रहा है, जिनको नहीं बनाने आता है, तो इसके पहले हम वीडियो में टेबल को अच्छे तरीके से बनाना बताए हैं। तो जो लोग नहीं देखें तो हमारे इसके पहले वाला वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए हम इतना ही लिख रहे हैं इसमें। इसके बाद हमको क्या करना है, इसके ऊपर आप क्लिक करिए, यह पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। और आप जो है इंसर्ट में जाइए, quick parts में जाइए, यहाँ से भी हम सेव कर सकते हैं। और टेबल में जा कर के हम यहाँ पे क्विक टेबल में जा कर के यहाँ पे दिया है save selection to quick table, तो हम यहाँ से भी कर सकते हैं और यहाँ से भी कर सकते हैं, दोनों एक ही बात है। तो हम quick parts बता रहे हैं तो इसलिए हम quick parts में जा कर के यहाँ से सेव करेंगे, सेव सिलेक्शन। इसके बाद यहाँ पे जो है हम लिखते हैं टेबल, या फिर लिख दे रहे हैं माई टेबल। और ये जो quick parts है यहाँ पे आप जा कर के, जैसे हमको, जैसे हम हीडर दिए थे तो हीडर में इसको सेव किए थे, और कोई जैसे हम text box लिखे थे, जैसे बॉक्स बनाए थे तो यहाँ पे हम करेंगे। अब हम टेबल बनाए थे तो यहाँ से हम टेबल के ऊपर ऐसे हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप ओके कर दीजिए। अब इसको हम कर रहे हैं कंट्रोल एन से न्यू पेज, यानी कि न्यू विंडो। अब हम क्या करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे, quick parts में जाएंगे, ये सॉरी यहाँ पे टेबल में जाएंगे और यहाँ पे क्विक टेबल में जाएंगे और लास्ट में इसको स्क्रॉल करिए, माई टेबल के नाम से आएगा। स्क्रॉल करते हुए नीचे आइए तो देखिए यहाँ पे आ गया माई टेबल। अब जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यह टेबल यहाँ पे हमारे पेज पर आ जाएगा। तो इस तरह से आप जो है यूज कर सकते हैं, यानी कि अब ये इसमें क्या होगा कि टाइम जो है सेव होगा। तो इस तरह से टेबल को भी आप ऐड कर सकते हैं। चलिए इसको क्लोज करते हैं हम और यहाँ से इस टेबल को हम डिलीट करते हैं। टेबल में जाइए, डिज़ाइन में, सॉरी लेआउट में, टेबल में और यहाँ से डिलीट टेबल। अब इसके बाद इंसर्ट में तो हम बता रहे थे कि quick parts में आप यहाँ पे जा कर के शेप सिलेक्शन का यूज कैसे करना है। तो इस तरह से अगर हम कोई लेटर या फिर कोई डॉक्यूमेंट हम कुछ सेव करना चाह रहे हैं तो यहाँ से भी हम सेव कर सकते हैं। इसके बाद हेडर फुटर इसमें कैसे सेव करना है, कवर पेज बना करके कैसे करना, तो सेम इसी तरह पहले हम कवर पेज बना लेंगे और यहाँ पे हम यहाँ पे सेव सिलेक्शन जा कर के यहाँ से भी कर सकते हैं और कवर पेज यहाँ पे जा कर के यहाँ से भी हम कवर पेज में सेव कर सकते हैं अपना फॉर्मेट। और टेबल में हम बता दिए कि टेबल का कैसे यूज करना है। तो इस तरह से यानी कि आप किस किस में यह अप्लाई कर सकते हैं। तो quick parts में जाइए, इसके बाद हम आपको बता रहे हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं, quick parts में जाइए, सेव सिलेक्शन पे जाइए और यहाँ पे गैलरी, अब इसको आप क्लिक करिए, यहाँ पे ऑटो टेक्स्ट ये सब जितना दिया है इन सभी के अंदर आप जो है अपना फॉर्मेट बना करके सेव कर सकते हैं। तो चलिए अब हम जो है quick parts में चलते हैं। तो ऑटो टेक्स्ट हमने बता दिया किस तरह से हमको यूज करना है। तो इसके अंदर जैसे विनय कंप्यूटर अकेडमी है तो कैसे रखें हम इसके पहले आपको बता दिए। जैसे आप लिख दीजिए vca, इसको आप सेलेक्ट करिए और आप चले जाइए quick parts में, ऑटो टेक्स्ट में यहाँ से भी आप कर सकते हैं या फिर आप जाइए सेव सिलेक्शन और vca है गैलरी में जा कर के quick parts में आपको यहाँ से लेना है ऑटो टेक्स्ट, यहाँ पे इसको सेलेक्ट करिए और vca के नाम से ठीक है और यहाँ से ओके कर दीजिए।
अब इसको हमको डिलीट करना तो डिलीट कर दिए। अब quick parts में जाइए, ऑटो टेक्स्ट में जाइए, इसको स्क्रॉल करके नीचे लाइए। अब देखिए यहाँ पे vca आ गया। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे हमारा आ जाएगा, इंसर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से हम उसका यूज कर सकते हैं। अच्छा, ये जो है हमको डिलीट करना है तो कैसे करेंगे डिलीट? यहाँ पे है माई लेटर, तो आइए ये जो बिल्डिंग ब्लॉक है इसके ऊपर आप क्लिक करिए। अब यहाँ से आप सर्च करिए माई लेटर, और इसमें जो है और किसी को नहीं डिलीट करना है। ये सब देखिए, ये सब कवर पेज में हमारा जब हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये सब शो होता है, यानी कि ये सब बना करके यहाँ से सेव किया गया है। तो चलिए माई लेटर हम सर्च करते हैं, कहाँ है, खोजते हैं। यहाँ पे है देखिए माई हीडर, जो हम यहाँ पे हीडर दिए हैं, इसको डिलीट करना तो सेलेक्ट करके यहाँ से हम डिलीट कर देंगे। यहाँ पे देखिए शो कर रहा है माई लेटर, ये जो है हम बना करके इसमें ऐड किए थे। तो इसको सेलेक्ट करिए और यहाँ से डिलीट कर दीजिए और यस कर दीजिए, यहाँ से क्लोज करिए। अब quick parts में जाइए, अब देखिए यहाँ पे वो लेटर जो है शो नहीं हो रहा है, तो इसको क्लिक करिए। और क्या डिलीट करना है, vca, जैसे यहाँ पे ऑटो टेक्स्ट में हमारा दिख रहा है ना, ऑटो टेक्स्ट में जाइए, यहाँ पे इसको जो है ऑटो टेक्स्ट में स्क्रॉल करके देखिए vca है, विनय कंप्यूटर है, विनय कंप्यूटर अकेडमी जो हम ऐड किए थे, इन दोनों को भी डिलीट करना है तो हम जाएंगे यहाँ पे बिल्डिंग ब्लॉक में vca, इसको सेलेक्ट करिए, यहाँ से डिलीट कर दीजिए, यस करिए। और विनय कंप्यूटर इसको सेलेक्ट करिए, यहाँ से डिलीट करिए और यस कर दीजिए। अब क्या हो गया, जितना हम दिए थे वो सब डिलीट कर दिए। अब यहाँ पे नहीं शो करेगा, देखिए नहीं शो हो रहा है। इसके बाद अब यहाँ पे आता है डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी, यहाँ से भी हम यूज कर सकते हैं। जैसे इक्वल हम कोई टेक्स्ट लिखे हैं, अब इसके अंदर जैसे मान लेते हैं हम दे दिए, quick parts में जाइए, यहाँ से अथर, अब इस अथर में ऐसे सेलेक्ट करिए, हम दे दिए रमेश।
इसके बाद यहाँ पे कर्सर रखिए, कहीं पे भी हम लगा सकते हैं। quick parts में जाइए और यहाँ से कंपनी, हम यहाँ पे ए बी सी कोई भी हम लिख दे रहे हैं। अब जब हम इसके ऊपर ऐसे रमेश के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे लिख रहा अथर। ए बी सी के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो ये बताएगा ये क्या है, ये कंपनी का नाम है, ये अथर का नाम है। तो इस तरह से quick parts में जा कर के डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी का यूज हम कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे दिया है फील्ड। फील्ड का यूज क्या करते हैं, जैसे मान लेते हैं कि थोड़ा हमको क्या करना है, कैलकुलेशन करना है, तो यहाँ से थोड़ा बहुत कैलकुलेशन हम कर सकते हैं। जैसे quick parts में जाइए, यहाँ पे फील्ड, इसके ऊपर आप क्लिक करिए। यहाँ पे दिया है फार्मूला, यहाँ पे ये जो फार्मूला लिखा है इसके ऊपर आप क्लिक करिए। तो इक्वल, अब आप फार्मूला लिखिए। सम होता है ऐड करने के लिए, ब्रैकेट में क्या क्या है आपको ऐड करना है, twenty comma fifty four comma seventy, bracket close करिए। तो सेवेंटी और ट्वेंटी ऐड कर देंगे तो नाइन्टी हो जाएगा, और नाइन्टी में फिफ्टी फोर ऐड कर देंगे तो वन फोर्टी फोर हो जाएगा। तो यहाँ पे सम ये हो जाएगा, जहाँ पे कर्सर है वहीं पे आएगा। आप यहाँ से ओके कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे क्या आ गया, वन फोर्टी फोर। तो इस तरह से आप ऐड कर सकते हैं। अब quick parts में जाइए, फील्ड में जाइए, फार्मूला में जाइए। इसी तरह सम तो हो गया ऐड करने के लिए, इसी तरह होता है प्रोडक्ट, ये होता है मल्टीप्लाई करने के लिए। जैसे ट्वेंटी कॉमा थ्री यानी कि ट्वेंटी इंटू थ्री या फिर कॉमा टू यानी कि बीस गुणे तीन गुणे दो, यानी ट्वेंटी में थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी हो जाएगा, और सिक्सटी का मल्टीप्लाई हम टू में करेंगे तो वन ट्वेंटी हो जाएगा। अब यहाँ से हम क्या कर देंगे, ओके कर देंगे। आगे यहाँ पे देखिए वन ट्वेंटी। तो इस तरह से थोड़ा हमको कैलकुलेशन करना है तो यहाँ से हम कर सकते हैं। और इसके लिए तो जो है फार्मूला हम बता रहे हैं, जब हम आप लोगों को पढ़ाएंगे एम एस एक्सेल तो उसमें और भी बहुत से फार्मूले हैं जो हम लोग यूज करेंगे। तो बस ऐड करने के लिए या फिर मल्टीप्लाई करने के लिए हम यहाँ से इसका यूज कर सकते हैं। और बाकी सब हम लोग आगे जो है फार्मूले के बारे में अच्छे से डिटेल में सीखेंगे एम एस एक्सेल में।
इसके बाद आता है, तो इतना तो हम बता ही दिए। अच्छा, ये जो था text box, text box हम लोग देख लेते हैं। जैसे मान लेते हैं कि कोई एक text box हम यहाँ से, ये है text box, जिस बॉक्स के अंदर हमको लिखना है, इसको यहाँ से हम सेलेक्ट किए और यहाँ से एक बॉक्स हम यहाँ से बना लेते हैं और इसको जो है अच्छे से अपने अकॉर्डिंग हम फॉर्मेट कर लेते हैं, रेड कलर कर लेते हैं और इसका जो है मोर लाइन में जा रहे हैं और यहाँ पे ये वाला स्टाइल ले लिए, थोड़ा सा इसको यहाँ से हम मोटा कर दिए और क्लोज कर दिए। और मोटा करना है तो यहाँ से जा कर के हम और मोटा कर लेंगे इस तरह से। इसमें कौन सा कलर फिल करना है, हम यहाँ से कलर फिल कर लिए। अब हम आ जाते हैं होम में, हम किस कलर में लिखें, रेड कलर में, बोल्ड साइज यहाँ से 12 कर लिए और font style Times New Roman, ये सब है। और जो हम लिखें हम सेंटर में लिखें। इसके बाद जो है आप क्या करिए, इसको ऐसे सेलेक्ट करिए। सेलेक्ट करने के बाद इंसर्ट में जाइए, quick parts में जा कर के यहाँ से भी आप सेव कर सकते हैं या फिर आप text box में जाइए, यहाँ से भी आप सेव सिलेक्शन के ऊपर क्लिक करके आप कर सकते हैं। तो इसके अंदर तो हम बता ही दिए, यहाँ से भी कर सकते हैं, यहाँ से करना है तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं। इसके ऊपर आप क्लिक करिए तो सेम वही ओपन हो करके आएगा और गैलरी में आपको देना है text box. और अगर आपको यहाँ से quick parts से करना है तो सेव सिलेक्शन के ऊपर आप क्लिक करिए, यहाँ पे हम लिखते हैं माई टेक्स्ट, माई टेक्स्ट के नाम से ये जो quick parts है हमको लिखना है, यहाँ से सिलेक्ट करना है text box. इसके बाद आपको ओके कर देना है। अब ये क्या होगा, text box के अंदर जो है वह जा कर के सेव हो जाएगा। अब इसको अगर आपको डिलीट करना तो आप डिलीट भी कर सकते हैं। हमको जब यूज करना होगा तो हम जा कर के text box में जा कर के हम यूज कर सकते हैं। अब हमारा भी फॉर्मेट यहीं पे आ जाएगा माई टेक्स्ट के नाम से। यहाँ पे देखिए माई टेक्स्ट है, इसके ऊपर आप क्लिक करिए तो यहाँ पे आ जाएगा। अब जो भी आपको लिखना है आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। तो इस तरह से आप जो है यूज कर सकते हैं। यानी कि इंसर्ट में जाइए तो text box और quick parts ये हम आपको बता दिए।
तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे। अगर अभी हम word, word आर्ट और ड्रॉप कैप बताने लगेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सीखेंगे ये word आर्ट और ड्रॉप कैप और इसके आगे के जो भी ऑप्शन बचे हुए हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching. Take care, bye bye.